आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि play store id kaise banaye jata hai. जैसे ही दोस्तों play store को ओपन करते हैं कोई भी ऐप डाउनलोड करने के लिए, तो यहाँ पर दोस्तों साइन इन लिखा हुआ आ जाता है। तो दोस्तों इसके, इसको कैसे बनाया जाता है, दोस्तों आज की वीडियो लास्ट तक आपको सीन करना है बिना स्किप किए दोस्तों। तो वीडियो को दोस्तों आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको play store को ओपन करना होगा। जैसे ही दोस्तों आप play store को ओपन करते हैं तो यहाँ पर एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा, ये वाला साइन इन ब्लू कलर में, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों इसके ऊपर आप क्लिक करते हैं तो थोड़ा सा लोडिंग लेगा दोस्तों, 10 से 15 सेकेंड। लोडिंग लेने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बहुत सारा ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पर किसी के ऊपर क्लिक नहीं करना है, ये वाला जो create account दिखा रहा है दोस्तों इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसको क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर सबसे ऊपर में जो आ रहा है ये वाला फॉर my self, ये वाला ऑप्शन को आपको क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों इसको क्लिक करते हैं दोस्तों आपको यहाँ पर नाम पूछा जाएगा, जैसे कि आपका जो नाम है दोस्तों वहाँ पर वो दे देना है। तो मैं अपना नाम दे देता हूँ Brajesh Kumar, K U M A R, Kumar देने के बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन आएगा तो नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए। जैसे ही दोस्तों नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ, यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ खोजा जाएगा। तो डेट ऑफ बर्थ दे देते हैं दोस्तों, मैं मेरा जो है 2002 देने के बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे के साइड आपको जेंडर का लिंक मिलेगा। तो यहाँ पर आप लड़की हैं तो फीमेल पर क्लिक कीजिए और लड़का है तो मेल पर क्लिक कीजिए। मेल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों नेक्स्ट का ऑप्शन दिखाई देगा, नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं यहाँ तो आपको नाम खोजा जाएगा, अपना नाम दे दीजिए। यहीं पर जो नाम देना चाहते हैं तो मैं दे देता हूँ, मैं क्या देना चाहता हूँ। देने के बाद दोस्तों कुछ भी आप दे सकते हैं। उसको देने के बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट का ऑप्शन नीचे के साइड ये वाला मिलेगा, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। दोस्तों अगर यहाँ पर आप जो भी नाम दिए अगर नहीं लेता है तो दोस्तों आपको फिर से देना है। जैसे कि मैं ब्रजेश कुमार बासठ निन्यानवे जीरो पाँच दे दिया। उसके बाद आपको नेक्स्ट के ऊपर पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों नेक्स्ट के ऊपर पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपसे पासवर्ड मांगा जाएगा। तो मेरा जो पासवर्ड है मैं वो दे देना चाहता हूँ दोस्तों। पासवर्ड देने के बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, ये वाला दोस्तों नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो आपको थोड़ा सा इस तरह से स्क्रॉल करना है, स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, ये वाला दोस्तों यस I am इन, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका email id बनकर तैयार है, आधा बन चुका है दोस्तों, थोड़ा सा और प्रोसेस बचा हुआ है। तो दोस्तों फिर से आपको यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन आएगा, तो नेक्स्ट के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको हल्का सा स्क्रॉल करना होगा, स्क्रॉल करना होगा। स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिला आई ए ग्रेड, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है।
जैसे ही दोस्तों इसके ऊपर आप क्लिक करते हैं दोस्तों थोड़ा सा यहाँ पर लोडिंग ले रहा है। लोडिंग लेने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखते हैं क्या आता है गूगल सर्विस। तो ये ऑटोमेटिक घूम रहा है दोस्तों, इसको घूमने देना, आपको कुछ बैक वगैरह नहीं करना है। तो बैक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर दोस्तों एक्सेप्ट का ऑप्शन मिलेगा, तो एक्सेप्ट के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों एक्सेप्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है दोस्तों। लोडिंग लेने के बाद दोस्तों देखते हैं क्या हो रहा है। तो जैसे कि दोस्तों मैं कोई भी ऐप अगर डाउनलोड करता हूँ, जैसे कि देख सकते हो इंस्टाग्राम शुरू में आ गया, तो इंस्टाग्राम को डाउनलोड पर क्लिक करते हैं तो देख सकते हो मेरा इंस्टाग्राम होने लगेगा, इंस्टाग्राम डाउनलोड होने लगा। अगर दोस्तों आपका यहाँ पर डाउनलोड नहीं होगा तो डिस्क्रिप्शन में दोस्तों लिंक दिया हूँ, उस लिंक पर जाके वीडियो देखिए दोस्तों। अगर play Store से आपका कोई भी ऐप डाउनलोड नहीं हो रहा है तो दोस्तों आपको वीडियो अगर पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, आपका play Store बन के।